हेलो दोस्तों, Apani recipe में आप सबका स्वागत है। आज हम बच्चों की फेवरेट डिश बनाने वाले हैं और वो है Yippee noodles. कुछ वेजिटेबल्स यूज़ करके हम इसे बनाएंगे जो आपके घर में आसानी से अवेलेबल होते हैं। उसके साथ हम Yippee noodles बनाएंगे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। सो Yippee noodles बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है, आप चाहे तो कढ़ाई भी ले सकते हो। उसमें डालेंगे हम थ्री टेबलस्पून oil. Oil को अच्छे से गर्म होने देते हैं। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए उसमें डालेंगे हम वेजिटेबल्स। सबसे पहले डालेंगे हम पत्ता गोभी। इन सारी सब्जियों को मैंने लंबे लंबे काट लिया है, आप चाहे तो इसे छोटे भी काट सकते हो। उसके बाद डालेंगे हम शिमला मिर्च, आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हो। मैं यहाँ पे दो Packet के noodles बना रहा हूँ तो उसके हिसाब से मैंने सब्जियाँ ली है। और लास्ट में डालेंगे हम गाजर। इन सारी सब्जियों को मिक्स कर लेते हैं अच्छे से और इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे आधा मिनट के लिए। आधा मिनट होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। इसे भी मिक्स कर लेते हैं अच्छे से और फिर से इसे आधा मिनट तक पकाएंगे ताकि सब्जियों को भी नमक लग जाए। आधा मिनट पकाने के बाद अब हम डालेंगे Yippee noodles. इसके मैं दो हिस्से कर रहा हूँ, आप चाहे तो पूरी भी डाल सकते हो। और फिर से दूसरा वाला है उसके भी दो हिस्से करके डाल रहा हूँ। हल्के से मिक्स कर लेंगे इसे और जो Packet में बची हुई noodles रहती है वो भी डाल देते हैं। एंड then हम इसमें डालेंगे पानी। पानी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हो। दो Packet के लिए मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी लिया है। अब ढक के इसे दो मिनट के लिए पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। दो मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हो पानी का यूज़ मैंने बराबर मात्रा में की है, इसलिए इसने ज़्यादा पानी छोड़ा नहीं है। यहाँ पे एक टिप बताता हूँ, जब भी आप ये वाली noodles बनाओ या फिर मैगी बनाओ तो पहले पानी मत डालो, पहले डालो noodles, फिर आप उसके हिसाब से पानी ऐड कर सकते हो। अगर पहले ही पानी ज़्यादा डाल दिया तो आपकी noodles या फिर मैगी ज़्यादा उबल जाएगी और खाने में मज़ा नहीं आएगा, इसलिए पानी का यूज़ noodles डालने के बाद ही करो। अब जो Packet में मसाला आता है वो डालेंगे हम इसमें। दोनों Packet के मसाले मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ। Packet का मसाला ऐड करने के बाद इसमें मैं थोड़े और मसाले भी ऐड करूँगा। सबसे पहले डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर, अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो। Then उसके बाद आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला। इन सबको मिक्स करेंगे अच्छे से। अब ये जो मसाले हैं वो अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो, खाली Packet wale मसाले भी आप ऐड कर सकते हो। मुझे थोड़ा और स्पाइसी चाहिए था तो मैंने इसमें ये मसाले ऐड किए हैं। मसाले डालने के बाद इसे और आधा मिनट पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। आधा मिनट पकाने के बाद हमारे vegetables Yippee noodles ready है। इसे हम एक प्लेट में निकाल देते हैं।
तो इन सारी वेजिटेबल्स को एक बार ऐड करके ज़रूर देखिएगा। इस तरह की noodles आपको बहुत पसंद आएगी और इसमें हम वेजिटेबल्स ऐड कर रहे हैं तो हल्की सी हेल्दी भी रहेगी। और जो मैंने टिप्स बताए हैं वो भी याद रख लीजिएगा। सो, आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट में ज़रूर बता देना। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आप देख सको। तो मिलते हैं अगले एक और नई वीडियो के साथ, तब तक खाते रहिए और कुछ ना कुछ बनाते रहिए। Thank you.